नमस्कार दोस्तों, आज हम मुहावरे ऐसे सीखेंगे जो एक ही शब्द से संबंधित हैं, आँखों से संबंधित। आँखों से संबंधित अनेकों मुहावरे हैं। तो देखिए आप कैसे शब्द बदलते ही उनके अर्थ बदल जाते हैं, लेकिन हर मुहावरे में आँखें शब्द प्रयोग में जरूर आता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
आँख भौं चढ़ाना मतलब बहुत अधिक क्रोध करना। मास्टर जी छोटी छोटी बातों पर आँख भौं चढ़ा लेते हैं। आँख किरकिरी होना, इसका अर्थ होता है अप्रिय लगना। इसका वाक्य प्रयोग देखिए, भारत की क्रांतिकारी अंग्रेजों की आँख की किरकिरी थे। अगला मुहावरा आँख रखना मतलब निगरानी रखना। सीमा सुरक्षा बल हमेशा दुश्मनों पर आँख रखती है। अगला आँख से संबंधित मुहावरा है आँखें दिखाना मतलब डांटना या धमकी देना। अक्सर कहा जाता है माँ ने बेटे को आँखें दिखाई, बच्चे को आँख दिखाई, मतलब गुस्सा किया, क्रोध किया, डांटना। छोटे बच्चे को आँख दिखाना ही पर्याप्त होता है। अगला मुहावरा आँख उठाकर न देखना मतलब तिरस्कार करना। प्रयोग देखिए, प्रेमिका का धोखा देने के बाद फिर प्रेमी ने उसकी तरफ आँख उठाकर भी न देखा। आँखें मिलाना, इसका मतलब होता है प्रेम करना। जिंदगी में सबकी आँखें किसी न किसी से जरूर मिलती हैं। आँखों से संबंधित दूसरा मुहावरा आँखें मैली करना अर्थात नीयत खराब करना। इसका प्रयोग देखिए, सन्यासी को बहुत सतर्क रहना चाहिए, वरना आजकल के ज़माने में आँखें मैली होते देर नहीं लगती। आँखें चुराना, जिसका अर्थ होता है छिप जाना। जब से उसने उधार लिया है वह मुझसे आँखें चुराने लगा है। आँखों से संबंधित अगला मुहावरा देखिए, आँखें चार होना मतलब एक दूसरे को देखना। जनरली सामान्य रूप से आँखें चार होना जब किसी को प्यार होता है तब कहा जाता है कि उनकी आँखें चार हो गई। तो एक इसका उदाहरण देखिए, पार्टी में उनसे आँखें क्या चार हुई, मुझे तो उनसे प्यार हो गया। आँखें तरसना मतलब देखने को इच्छुक होना, या मतलब बहुत दिन तक किसी को ना देखना, आँखें तरसना कहते हैं, तो देखने का इच्छुक होना। चौदह बरस को राम वनवास गए, लक्ष्मण को देखने के लिए उर्मिला की आँखें तरस गई थी।
आंखें नीची होना अर्थात लज्जित होना। इसका वाक्य प्रयोग देखिए, नेताओं की करतूतें देखकर उनके वोटरों की आंखें नीची हो जाती हैं। आंखें लाल पीली करना अर्थात बहुत गुस्सा करना। अभिभावकों को अपने बच्चे की छोटी छोटी गलतियों पर आंखें लाल पीली नहीं करनी चाहिए। अगला मुहावरा, आंखें पथरा जाना अर्थात आंखें थक जाना। लक्ष्मण के वियोग में उर्मिला की आंखें पथरा गई थी। या दूसरा मुहावरा इसी तरह का हो सकता है, राम के वन जाने पर राजा दशरथ की आंखें पथरा गई थी। अगला मुहावरा, आंखें बिछाना अर्थात किसी का हृदय से सम्मान करना। इतना बड़ा अधिकारी बन जाने के बाद भी मेरा दोस्त मेरे लिए आंखें बिछा देता है। अभी और मुहावरे हैं आंखों के। आपको आश्चर्य हो रहा है ना कि आंखों पर कितने सारे मुहावरे हैं। अगला मुहावरा है आंखें बदल जाना, अपनापन न रहना। इसका अर्थ हो गया अपनापन ना रहना। इस मुहावरे का प्रयोग देखिए, परिस्थितियां अनुकूल ना हो तो लोगों की आंखें बदल जाती हैं। आंखें सेकना अर्थात किसी की सुंदरता को लगातार देखना या किसी की सुंदरता को देखकर आंखों को तृप्त करना। वाक्य प्रयोग देखिए, शाम के समय मनचले लड़के भीड़ भाड़ वाली जगहों पर आंखें सेकने के लिए सड़क पर निकल पड़ते हैं। दोस्तों, आशा है आपको आँखों से संबंधित ये मुहावरे देखने में, पढ़ने में बहुत आनंद आया होगा और इनके अर्थ भी समझ में आ गए होंगे कि एक ही शब्द के कितने मुहावरे हो सकते हैं और उनके कैसे भिन्न-भिन्न अर्थ हो सकते हैं। देखते रहिए Logic Touch. फिर मिलेंगे, बाय।